नमस्कार दोस्तों, The Knowledge Hub में आपका स्वागत है और मैं लेकर आया हूँ Mauryan Empire, मौर्य साम्राज्य, जो कि एंशिएंट इंडिया का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसे मैं दो वीडियो लेक्चर में क्लियर करूँगा आपके सामने। पहले लेक्चर में मैं आपके सामने चंद्रगुप्त मौर्य और Bindusar के बारे में बताऊंगा और दूसरे लेक्चर में अशोक, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, Chanakya ने चंद्रगुप्त मौर्य को शिक्षा दीक्षा दी, उनको तैयार किया धनानंद के अगेंस्ट। धनानंद कौन थे? तो अंतिम नंद वंश के शासक थे जिन्होंने Chanakya का अपमान किया था। और Chanakya ने उसी समय ये सोच लिया कि हमें इस नंद वंश के जो घमंडी राजा हैं, काफ़ी ज़्यादा उनको अपने सैन्य बल पे की ताकत पे घमंड था, उनको हमें पराजित करना है। ये धनानंद सिकंदर के समकालीन हैं, सिकंदर अलेक्जेंडर के समकालीन हैं। जब अलेक्जेंडर का भारत पर आक्रमण हुआ था उस समय धनानंद ही यहाँ पर राजा थे, राइट। और सिकंदर भारत नहीं आ पाता है झेलम नदी में बाढ़ आने के कारण, और वापस फिर बेबीलोन जाता है, वहाँ पर उसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये Mauryan Empire को इस्टेब्लिश करने का काम धनानंद को डिफीट करने के बाद किसने किया है? चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसकी मदद से? Chanakya की मदद से, राइट। तो देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। 321 बीसी से 297 बीसी तक चंद्रगुप्त मौर्य का शासन रहा है। और चंद्रगुप्त मौर्य का जो के जो शासन काल का विवरण है वो Mudra Rakshash में मिलता है। Mudra Rakshash किसने लिखी है? Vishakh Dutt ने। Vishakh Dutt ने एंशिएंट इंडिया के बारे में बहुत कुछ बताया है। जैसे देवी चंद्रगुप्तम में उन्होंने चंद्रगुप्त प्रथम और समुद्रगुप्त के बारे में बताया है। और Mudra Rakshash में, Mudra Rakshash में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ को डिस्कस भी किया गया है, कुलहीन और वृसल कहा गया है किसको? तो चंद्रगुप्त मौर्य को। साथ ही ये कहा गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य डेली थोड़ा थोड़ा विष पिया करते थे और विषपान करने के कारण ही उनका जो बेटा हुआ है उसके पूरे फेस पर बिंदु है, डॉट है, तो इसी कारण से उसका नाम जो है वो क्या रखा गया? Bindusar रखा गया। तो ये एक इंटरेस्टिंग जो चीज़ है वो कहाँ पर है? Vishakh Dutt के Mudra Rakshash में। इसके बाद जो ग्रीक राइटर जस्टिन हैं उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को कहा सेंड्रोकोटिस, और इसकी पहचान किसने की? भारतीय इतिहास को अगर देखा किसी ने तो विलियम जोन्स ने इसकी पहचान की कि जो ग्रीक में जस्टिन ने डिस्कस किया है सेंड्रोकोटस वो कोई और नहीं है, वो कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य है। और चंद्रगुप्त मौर्य ने चूँकि सिकंदर का डेथ हो जाता है, वापस नहीं आ पाता है, तो उसके बाद सिकंदर के बाद वहाँ पर सेल्यूकस निकेटर उसका जनरल जो है उसका शासन होता है। और चंद्रगुप्त मौर्य और इनके बीच में लड़ाई होती है। 306 बीसी के आसपास चंद्रगुप्त मौर्य सेल्यूकस निकेटर को डिफीट कर देता है और सेल्यूकस निकेटर की बेटी है हेलिना, उससे विवाह कर लेता है। तो एक मैरिजियल अलायंस होता है पाटलिपुत्रा और ग्रीक एम्पायर में, राइट। तो ये Mauryan Empire और ग्रीक एम्पायर में एक मैरेजियल अलायंस होता है और इसी मैरेजियल अलायंस के तहत एक दूत भेजता है सेल्यूकस निकेटर, जिसका नाम था मेगस्थनीज। मेगस्थनीज दूत किसका है? 302 बीसी के आसपास दूत भेजता है मेगस्थनीज के रूप में सेल्यूकस निकेटर। किसके दरबार में? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। और यही मेगस्थनीज ने इंडिका लिखी है और इंडिका में उसने बहुत सारा विवरण दिया है चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल का। तो अब जो दूसरा बुक है वो कौन सा हो गया? इंडिका। पहला मैंने मैं आपको बताया Mudra Rakshash और दूसरा इंडिका। इस मेगस्थनीज ने इंडिका में डिस्कस किया है इंडियन सोसाइटी को सेवन पार्ट में डिवाइड किया है। कौन कौन से सेवन पार्ट में? तो फिलोसोफर दार्शनिक, फार्मर कृषक, एनिमल रियरर पशुपालक, आर्टिशन कारीगर, वॉरियर योद्धा, इंस्पेक्टर निरीक्षक, मिनिस्टर मंत्री। इसके बाद इंडिका बुक में ही इन्होंने कहा है पाटलिपुत्रा के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, प्रशासनिक विवरण के बारे में। कहा कि छह तरह की कमेटी थी पाटलिपुत्रा, जो कि कैपिटल था Mauryan Empire का, उसके लिए छह तरह की कमेटी थी, समिति थी और हर एक समिति में पांच सदस्य हुआ करते थे। तो टोटल कितने सदस्य थे? थर्टी मेंबर्स थे जो पाटलिपुत्रा का टोटल एडमिनिस्ट्रेशन देखते थे। जो थर्ड कमेटी, अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कमेटी है वो भी देखते हैं। जो थर्ड कमेटी है वो पॉपुलेशन सेंसस से रिलेटेड था, जनगणना से रिलेटेड था। इसका मतलब क्या है? जनगणना मौर्य काल से ही होता आ रहा है, राइट। तो सिक्स्थ कमेटी जो है वो टैक्स रिलेटेड, जो सेलिंग प्राइस का टेन परसेंट हुआ करता था, वो टैक्स उस समय विक्रय मूल्य के आधार पर लगता था, एसपी का टेन परसेंट, सेलिंग प्राइस का टेन परसेंट। तो सिक्स्थ कमेटी वही देखती थी पूरा टैक्सेशन सिस्टम। इसके बाद जो डेथ सेंटेंस था वो दिया जाता था टैक्स इवेजन के लिए। करों की चोरी अगर आप करते हैं तो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर उसको डेथ सेंटेंस दे दिया जाता था, कैपिटल पनिशमेंट दे दिया जाता था। अब बात करते हैं Chanakya की। Chanakya उनके प्राइम मिनिस्टर थे किनके? चंद्रगुप्त मौर्य के। तो Chanakya का अदर नेम भी आपको ध्यान रखना है, विष्णुगुप्त उनको बचपन में कहा जाता था, चाइल्डहुड नेम था। और Kautilye नाम से उन्होंने किताब लिखी है Arthshastri, Arthshastri किताब लिखी है। और Arthshastri को जो है कंपेयर किया जाता है, मैकियावेली है, फॉरेन राइटर हैं, यूरोपियन राइटर हैं, उन्होंने प्रिंस नाम की बुक लिखी है। तो उन्होंने जो प्रिंस लिखी है बुक, उससे कंपेयर किया जाता है Arthshastri को, जो Chanakya ने Kautilye नाम से लिखी है, राइट। तो इस Arthshastri ने पॉलिटिकल थ्योरी के बारे में बताया है, पॉलिटिकल चीज़ों के बारे में बताया है, सप्तांग थ्योरी बताया है। तो it gave the concept of Saptanga theory, राजनीतिक नीतियों पर आधारित सप्तांग थ्योरी। अब इसमें कहा कि राजा जो चार सात चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए किसी भी कुशल राजा को या किसी भी कुशल राजनीतिक व्यवस्था में।
सबसे पहले राजा का पोस्ट, राजा का पोस्ट जो है काफ़ी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए। उसके बाद अमात्य, उसके मिनिस्टर्स होने चाहिए इंपॉर्टेंट। फिर उसके बाद जनपद, टेरिटरी और पॉपुलेशन। इसके बाद फोर्ट, दुर्ग, मतलब जो किला है जहाँ पर उसके सारे मिलिट्री या सारे फोर्सेस रहते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। ट्रेजरी, कोष भी इंपॉर्टेंट है, खजाना भी कभी खाली नहीं होना चाहिए। आर्मी, दंड जिसको दंड कहा गया, और एलाई, किसी भी पार्टिकुलर किंगडम के लिए उसके मित्र काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको किससे मित्रता करनी चाहिए काफ़ी सोच समझ के करनी चाहिए, राइट। तो ये सारी चीज़ें सप्तांग थ्योरी के अकॉर्डिंग कहाँ पे लिखा हुआ है, ये Arthshastri में। इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने शासन को अफगानिस्तान तक एक्सटेंड किया है और ऐसा करने वाले ये एकमात्र एंशिएंट इंडिया के रूलर हैं, ओनली रूलर हैं, राइट। तो एकमात्र शासक था जिसने अपना साम्राज्य अफगानिस्तान तक विस्तृत किया। बाद में देखते हैं वहाँ पर Takila, अभी Bindusar आएगा तो Takila में, जो कि अफगानिस्तान का पार्ट था, तो वहाँ पर विद्रोह भी होता है जिसको अशोक रोकते हैं। तो in the end time of his life Chandragupta followed Jainism, और अंतिम समय में उन्होंने जैनिज़्म फॉलो करने लगे और श्रवण बेलागोला गए। एक जैन संत हैं जिनका नाम है भद्रबाहु। भद्रबाहु के साथ वो कहाँ चले गए? श्रवण बेलागोला, जहाँ पर अभी भी जैन धर्म की काफ़ी इंपॉर्टेंट आइडल है। सत्रह फीट ऊंची, सत्रह मीटर ऊंची एक मूर्ति है आ, बाहुबली की, लॉर्ड बाहुबली की, जो फर्स्ट तीर्थंकर हैं जैन के, लॉर्ड ऋषभनाथ, आदिनाथ भी जिनको कहा जाता है, उनके बेटे हैं भगवान बाहुबली, तो उन्हीं की मूर्ति है जिसका महामस्तक अभिषेक होता है हर एक बारह साल में। ये भी श्रवण बेलागोला में है। तो श्रवण बेलागोला जैन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है कर्नाटका में। तो वहीं पर जाकर चंद्रगुप्त मौर्य ने भद्रबाहु के साथ क्या परफॉर्म किया था? सलेखना। ये सलेखना क्या है? तो सलेखना है फास्ट अनटू डेथ। जब आपको लगता है जैन धर्म के अकॉर्डिंग कि आपने अपने लाइफ में सब कुछ अचीव कर लिया है, तो जैन धर्म ये आपको इजाज़त देता है सलेखना करने का। आप सलेखना परफॉर्म करिए और समाधि, जिसको आप हिंदू धर्म में समाधि का, का जो फॉर्मेशन हुआ करता था एंशिएंट कॉन्सेप्ट, वैसे ही जैन धर्म में सलेखना फास्ट अनटू डेथ। इसके बाद Bindusar, तो इन्हीं के बेटे हैं Bindusar. मैंने डिस्कस भी किया Mudra Rakshash में जो प्रकरण बताया गया है कि डेली थोड़ा विष पिया करते थे, काफ़ी हट्टे कट्ठे थे, दैत्याकार शरीर था किनका? चंद्रगुप्त मौर्य का। और उन्हीं के बेटे हैं कौन? Bindusar. इनका जो टाइम पीरियड है 297 बीसी से 272 बीसी तक। और ग्रीक नेम इनका है एमेट्रोकेट्स, एमेट्रोकेडिस भी जिसको आप कह सकते हैं। और जैन एपिक्स जो जैन ग्रंथ हैं उनमें सिंहसेन बताया गया है किसको? Bindusar को। सिंहसेन किसका पुत्र? तो दुर्धरा का पुत्र सिंहसेन। तो इनकी माता का नाम, Bindusar की माता का नाम दुर्धरा बताया गया है। और इन्होंने अपने रूल को पूरे कर्नाटक का के मैसूर तक तो चंद्रगुप्त मौर्य ने जीता है, लेकिन पूरा कर्नाटक अपने में मिलाने वाले जो राजा हैं वो हैं Bindusar. इसीलिए इनको कहा जाता है किंग ऑफ टू ओशंस, दो समुद्रों के बीच का राजा। एक तरफ अरेबियन सी है, एक तरफ बे ऑफ बंगाल है। ये पूरा क्षेत्र जीत लेने वाला कौन है? तो Bindusar. इसीलिए इनको कहा जाता है किंग ऑफ टू ओशंस। इसके बाद एक यूरोपियन है जो ग्रीक के क्षेत्र से डेमेकस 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 ये भारत आया था किसके शासनकाल में? तो एम्बेसडर था इजिप्ट वाले क्षेत्र से आया था, सॉरी इजिप्ट वाले क्षेत्र से आया था। इजिप्ट या पूरे जो सीरिया के राजा थे एनिटोकोटस, उनके तरफ से भेजा गया था डेमेकस को भारत Bindusar के ज़माने में, राइट। और इसने अपने बेटे अशोक को भेजा। Takila में जो विद्रोह हुआ था, Takila में विद्रोह जो कि Takila तक का क्षेत्र पूरा चंद्रगुप्त मौर्य ने जीत लिया था, तो Takila के विद्रोह को कंट्रोल करने के लिए अशोक को भेजा था। और इनके समय में अशोक जो है वो वाइसराय थे, या आप कह सकते हैं जो आ, एक तरह से कंट्रोल करते थे वो उज्जैन का, उज्जैन वाले क्षेत्र का, या अवंती जिसको कहा जाता है, अवंती जनपद, तो उस क्षेत्र को वो कंट्रोल करते थे Ashok. He demanded three things from Syrian king, और इन्होंने तीन चीज़ें मांगी सीरियन किंग से। एक था स्वीट लिकर जो मद, मीठी मदिरा है, और ड्राई फिग जिसको ड्राई फिग अंजीर जिसको कहा जाता है, सूखी अंजीर, और फिर फिलोसोफर दार्शनिक। तो ऐसा कहा जाता है कि दार्शनिक तो नहीं भेजा था उन्होंने, लेकिन बाकी चीज़ें जो डिमांड की थी उन्होंने आ, सीरिया के राजा से, वो भेज दिया था Bindusar को। तो इस तरह से चंद्रगुप्त मौर्य और Bindusar के बारे में आज हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट लेक्चर जो Mauryan Empire का होगा वो अशोक और बाकी के जो राजा हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.